हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे POTATO ROLL। तो POTATO ROLL बनाने के लिए पहले हम उसका डो बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा बाउल मैदे का आटा लिया है, उसमें मैंने दो बड़ी चम्मच जितनी सूजी ऐड की है, आधी छोटी चम्मच जितनी अजवाइन, स्वाद अनुसार नमक और दो बड़े चम्मच जितना तेल। सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसका डो बनाने वाले हैं, तो हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे ना हमें कड़क आटा लगाना है, थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और इसका एक तरह से हम जैसे समोसे का आटा लगाते हैं ना, वैसे ही सेम इसका आटा लगाना है। तो वैसे समोसे बनाते हैं तो उसमें टाइम बहुत ही लगता है, लेकिन इस तरह से हम बना सकते हैं। तो इसे मिनी समोसा भी कह सकते हो, समोसा का दूसरा वर्जन ही है ये भी। तो ये फटाफट से भी बन जाता है और इजी भी रहता है। आटे को हम ढककर आधे घंटे के लिए रेस्ट के लिए रखेंगे। अब हम बनाएंगे आलू की फिलिंग। तो यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच जितनी तेल ले लिया, उसमें हम आधी छोटी चम्मच ज़ीरा, आधी छोटी चम्मच सौंफ, कड़ी पत्ता, हींग सबको ऐड कर देंगे, हरी मिर्च और सब मसाले को अच्छे से मिला लेंगे। अब यहाँ पे मैंने तीन मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं जिसे हमने बॉईल कर लिया। अब हम इसमें मिक्स कर लेंगे। इसमें हम स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे, एक चौथाई चम्मच जितनी हल्दी पाउडर और एक चम्मच जितना आमचूर पाउडर, थोड़े से पुदीने के पत्ते, धनिया पत्ती, सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमारा मसाला रेडी हो चुका है। मसाले को हम साइड में रख देंगे। अब आटा ना हमारा सेट हो चुका है, तो अब हम इसे थोड़ा सा तेल डाल के मसल लेंगे। तो आप इसे अच्छे से मसल लीजिए। अब यहाँ पे देखिए मैंने आटे का थोड़ा हिस्सा ले लिया है। अब इसे हम सूखा आटा लगा के पूरी एक रोटी जितना बेल लेंगे। तो ये जो पूरा चकला है ना, उतनी साइज़ की हमें ये बड़ी सी एक रोटी बना लेनी है। तो बस देखिए इस तरह से हमें एक पूरी रोटी बना लेनी है, ज़्यादा पतली भी नहीं और ज़्यादा मोटी भी नहीं, मीडियम साइज़ की। अब हमें कटर की मदद से या तो फिर इस तरह से चाकू की मदद से इसके पीस कर लेने। तो यहाँ पे मैं इसके आठ पीस कर रही हूँ। अब हमने जो आलू का मसाला बनाया था वो इस तरह से एक एक चम्मच जितना हम इसके कॉर्नर में रखेंगे। तो सारे समोसे में इस तरह से हम रख लेंगे। अब हमें जो इसकी कॉर्नर है वहाँ पे पानी ल-, लगा देना है और इस तरह से इसे रोल करना है। तो ट्राई कीजिए कि थोड़ा इसे खींचना है ताकि वो खुल ना जाए तलने के टाइम। तो बस इस तरह से हमें सारे रोल कर लेने हैं। तो हम सारे रोल को अब फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे मैंने पहले ही तेल को गर्म करने रख लिया था। अब एक एक करके हम इसमें सारे ऐड करेंगे। तो हम एक ही साथ बहुत सारे इस तरह से ऐड कर लेंगे, सात आठ जितने हम इसमें ऐड करके एक साथ तल सकते हैं। तो जब तक ये ब्राउन कलर जितना ना हो ना, इस तरह से एकदम क्रिस्पी हो जाए, तब तक हमें इसे फ्राई कर लेना है। तो बस हमारे POTATO ROLL रेडी हो चुके हैं। अगर मेरी ये रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।